Hello guys, hi, very good evening. कैसे हो आप लोग? Hi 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 hi, good evening, how are you guys? मैं ऑडिबल? क्या आवाज़ आ रही है आप लोगों को? Hello hello hello, good evening, very good evening आप सभी लोगों को। कैसे हो भाई आप लोग? How are you guys doing? सब बढ़िया है, बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं ऐसी हम आशा करते हैं भाई। आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं। इंपॉर्टेंट मतलब बड़ा इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है जिसका नाम है ब्लड रिलेशंस, खूनी रिश्ते, है ना, ब्लड रिलेशंस। पूरा टॉपिक खत्म करेंगे आज अपन। ब्लड रिलेशंस, यार देखो अपने रिलेशंस जो रहते हैं ना वो दो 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 साइड से रहते हैं। एक तो मम्मी के साइड के रिलेशन रहते हैं, एक पापा के साइड के रिलेशन रहते हैं। मम्मी के साइड के रिलेशन जो रहते हैं ना, ये ननिहाल जिसे हम कहते हैं, मामा मामी, है ना, बुआ बुआ बोलो सॉरी, मौसी मौसा, ये सब कौन है? मम्मी के साइड के। पापा के साइड के कौन रहते हैं? दादा दादी, बुआ फूफा, चाचा ताऊ, ये सब कहाँ के रहते हैं? ये पापा के साइड के। बराबर। अब देखो यार होता क्या है, ब्लड रिलेशंस पढ़ना मतलब ये वही चीज़ है जो आप लोग कभी शादी में जाते हो, मुझे एक बार चैट में बताना ही है। पहले तो लाइक कर लो वीडियो को, आए हो तो, अगर आए हो तो वीडियो को लाइक कर लो, ठीक है। अब भाई सबसे पहले मुझे एक बार ये बताओ, सबसे पहले मुझे एक बार ये बताओ कि भाई ऐसा होता है क्या कभी आप शादी में गए हो, कभी आप शादी में गए हो और वहाँ पे एक कोई आ जाएंगे अंकल आंटी, वो बोलेंगे ओ ले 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 कितना बड़ा हो गया, इतना सा था हाथ में खेला था, ओ ले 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 कितना बड़ा हो गया बेटा। ऐसा हुआ है कभी आपके साथ में? कभी हुआ है? Much love from Karnataka sir, thank you so much Akanksha, God bless you. हाँ कभी ऐसा हुआ है क्या? Thank you Babita, thank you Ritika. Yes हुआ है, होता है। हाँ मेरे साथ में अभी भी कोई बोल देगा अरे, और अपन पहचान नहीं पाते उनको, वो सीधा ये नहीं बोलेंगे, वो कभी भी ऐसा नहीं बोलते अरे बेटा मैं आपके मम्मी का कज़न हूँ, ऐसा नहीं बताएंगे आपको, वो ऐसा नहीं बताएंगे। वो क्या बोलेंगे, बेटा मैं आपके मम्मी के जो मम्मी है उनके भाई का बेटा हूँ मैं, मम्मी के मम्मी के भाई का बेटा हूँ मैं, पहचाना, हाँ मैं आपके मम्मी के मम्मी के भाई का बेटा हूं मैं, पहचाना, इतना सा था तू, इतना सा, जब तूने दे, मैंने देखो देखा था, कितना बड़ा हो गया अभी। हाँ अरे ले, हाथ में सुसु कर दिया था तूने, इतना सा था, गोदी में उठा के कंधे पे खेलते थे तेरे को। मैं बोलता अंकल अब उठा लो गोदी पे। तो ये जो वो सीधा नहीं बताएंगे आपको कि मैं तेरा मामा लगता हूँ, ऐसा नहीं बताएंगे। बेटा मैं आपका कजन मामा लगता हूँ, ऐसा कोई नहीं बताएगा। मैं आपके मम्मी के मम्मी के भाई का बेटा हूँ। और अंकल सीधा बोल दो ना आप मेरे कजन मामा हो, खत्म करो ना। नहीं, वही चीज यहाँ है, वही चीज यहाँ है, वही शादी ब्याह का माहौल चल रहा है, वही चीज यहाँ होगी। आपको बताया जाएगा ये इसके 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 ये हैं तो आपके क्या लगते हैं, ये पता करना है यहाँ पे, ठीक है भाई साहब। सिंपल सी बात है ना, ब्लड रिलेशंस की अगर आप बात करते हो तो आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा। बट एक और एक प्रॉब्लम क्या हो जाती है पता है, एक छोटा है तो आसान, बट दिक्कत कहाँ जाती है, ये अंग्रेजी में, ये अंग्रेजी में इसीलिए दिक्कत जाती है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो मैं आपको अगर मैं बताऊं, मुझे एक बात, आप रिलेशन बताना क्या लगते हैं, आपके मम्मी के हस्बैंड की बहन आपकी क्या लगती है, आपके मम्मी के हस्बैंड की बहन आपकी क्या लगेंगी ये बताओ। आपके मम्मी के हस्बैंड की बहन आपकी क्या लगती है? वेरी गुड आलोक, है ना, आंट लगती है, बुआ लगती है, है ना, बुआ लगती है। हो गया, समझ में आ गया। ये क्यों समझ में आया? हिंदी में था भाई, ऐसा भड़ से दिल पर लग जाता है, हम समझ जाते हैं रिश्ते आ रहे हैं, ठीक है। बट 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 ये इंग्लिश में है ना, इसलिए दिक्कत जाती है और कुछ नहीं। हिंदी में समझ में आ गया तो इंग्लिश भी समझ में आ जाए, बस इंग्लिश वर्ड्स ध्यान में रखना है बस, ठीक है। बस एकदम सही बोले हो आप लोग, एकदम सही बोलो, आंट बोलो या बुआ बोलो, बात तो एक ही है। बट हमें यहाँ पे बुआ, ऑप्शन में बुआ लिखा रहेगा क्या? नहीं, ऑप्शन में आंट लिखा रहेगा। ऑप्शन में क्या लिखा रहेगा? आंट लिखा रहेगा, बुआ नहीं लिखा रहेगा। तो आपको उस हिसाब से देखना पड़ेगा, आपको उस हिसाब से देखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो भाई ब्लड रिलेशंस की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले आप लोग को बता दूं, ये देखो आप लोग को दो साइड के रिलेशंस हैं। एक तो है पेटर्नल साइड, पेटर्नल साइड ये देखो दिख रहा है, पेटर्नल साइड के मतलब पापा के साइड के रिलेशंस, हाँ।
पेटर्नल साइड के रिलेशंस एकदम सिंपल सिंपल, देखो क्या बोल रहा है। फादर्स फादर मतलब पापा के पापा, वो क्या कहलाए जाते हैं? Grandfather. Father's mother grandmother. Father's brother उन्हें हम क्या कहते हैं? अंकल कहते हैं। फादर्स सिस्टर उन्हें हम क्या कहते हैं? आंट कहते हैं। चिल्ड्रन ऑफ अंकल मतलब हमारे पापा के भाई के बच्चे, वो हमारे कजन्स हुए, है ना। फिर है वाइफ ऑफ अंकल मतलब चाचा या ताऊ जी की वाइफ, वो हमारी आंट हुई। फिर चिल्ड्रन ऑफ आंट, यहाँ पे आंट का मतलब कौन है? बुआ। चिल्ड्रन ऑफ आंट मतलब वो हमारे कौन हुए? कजन्स हुए। फिर चिल्ड्रन हस्बैंड ऑफ आंट, वो हुए अंकल। क्लियर है? पेटर्नल साइड के रिलेशंस के नाम ध्यान है क्या? एक बार पढ़ लो बेटा अच्छे से, ठीक है, एक बार अच्छे से कर लेंगे। क्या चीज क्लियर है बेटा? राइट। चलो next, maternal side. Maternal side मतलब क्या है? मम्मी के साइड का, है ना। अब देखो मम्मी के पापा वो कौन लगते हैं? हमारे नाना जी। कौन है? Maternal grandfather. मम्मी के मम्मी मतलब हमारे नानी जी, कौन लगते हैं? मेटरनल ग्रैंड मदर, है ना। फिर आता है मदर्स ब्रदर मतलब मामा, वो लगते हैं मेटरनल अंकल। मदर्स सिस्टर मौसी को हम कहते हैं आंट। और children of maternal uncle cousin रहते हैं, और wife of maternal uncle maternal aunt रहती है, राइट। ये चीज आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट सर, अब रिलेशन विथ सिबलिंग्स, भाई बहन। सिबलिंग का मतलब क्या होता है? भाई बहन। हाँ, सिबलिंग्स का मतलब क्या होता है? भाई या बहन। मेल सिबलिंग रहा तो ब्रदर भाई, फीमेल सिबलिंग रही तो सिस्टर। ब्रदर की जो वाइफ है उन्हें कहते हैं सिस्टर इन लॉ, सिस्टर के जो हस्बैंड है उन्हें कहते हैं ब्रदर इन लॉ, और ब्रदर या सिस्टर की जो बेटा है, ब्रदर भाई या बहन का बेटा, उसे हम कहेंगे नेफ्यू। उसे हम क्या कहेंगे? नेफ्यू। और ब्रदर या मतलब भाई या बहन की जो बेटी है उसे हम कहेंगे नीस। उसे हम क्या कहेंगे? नीस। क्या चीज़ क्लियर है? ठीक है। और आपको पता है ये पूरा का पूरा रिलेशन ये गाने में खत्म हो जाता है। ये भाईजान का गाना है, सही मैं बता रहा हूँ, ऐसा गाना है, आप अगर गूगल करके देखोगे, यूट्यूब पे देखोगे तो आपको मिलेगा। चार लाइन पढ़ो, इसमें ब्लड रिलेशन खत्म। मेरे बाप घर पे ऐसी भाषा मत बोलना, चप्पल पड़ेगी, मार पड़ेगी बहुत चट चट। घर पे ऐसी भाषा नहीं बोलना। क्या बोला है? मेरे बाप की बेटी मुझे भाई बोलती, मेरे बाप की बेटी मुझे भाई बोलती, मेरे बाप की बीबी मुझे बेटा बोलती, मेरे माँ का भाई मुझे भांजा बोलता, मेरे भाई की बेटी मुझे चाचा बोलती। ये सही में गाना है।
बाप की बेटी मेरे को भाई बोलती, बाप की बीबी मेरे को बेटा बोलती, मेरे माँ का भाई मेरे को भांजा बोलता, मेरे भाई की बेटी मेरे को चाचा बोलती, ऊपर वाले तूने मुझको सब कुछ दिया, अब दे दे हस्बैंड कहने वाली सुंदर भी। ऐसा भाई ये गाना है, एक्चुअली गाना है, सुन के देखना। आप लोग टोनी कक्कर को गाने मारते हैं, ऐसे गाने भी बन चुके हैं भाई। ठीक है, चलो ठीक है भाई, चलो शुरू करें। इसमें अब एक एक तरीका बताता हूं आपको। आपको तरीका क्या ध्यान में रखना है कि भाई जिसके बारे में बोला है वो हम खुद है, जिसके बारे में बोला है ना, जो सबसे पहले बोला है। देखो इसमें करना क्या है, इसमें आपको करना ये है कि a man pointing to a photograph, अगर आपको ऐसा बोला है, है ना, अगर आपको ऐसा बोला है a man pointing to a photograph, है ना, एंड सेज, तो यहाँ पे हम कौन रहेंगे बेटा, हम रहेंगे मैन। हमें किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, मैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। हम कौन है, ठीक है, क्या बोला है, हाउ इज, क्या बोला है, the man pointing to a photograph, क्या बोला है, man pointing to a photograph, एक आदमी फोटोग्राफ को पॉइंट करते हुए बोलता है, the lady in the photograph, वो जो लेडी है फोटोग्राफ में वो मेरे नेफ्यू के मेटरनल ग्रैंड मदर, वो कौन है, मेरे नेफ्यू की मेटरनल ग्रैंड मदर। अब नेफ्यू मतलब कौन होता है, भाई या बहन का बेटा। नेफ्यू मतलब कौन होता है बेटा, भाई या बहन का बेटा। उसकी मेटरनल ग्रैंड मदर मतलब भाई या बहन के बच्चे की नानी है, राइट। यहां तक क्लियर हो गया। Now how is the lady in the photograph related to man's sister who has no other sister. अब यहां पे बता दिया भाई, वो जो लेडी है फोटोग्राफ में वो आदमी के बहन की क्या लगती है जिसकी कोई और बहन नहीं है, मतलब वो जो बच्चा है वो आदमी के बहन का बच्चा है, उसकी मेटरनल ग्रैंड मदर मतलब आदमी की मम्मी हो गई। क्यों? बिकॉज उसके मम्मी की भी मम्मी हो गई। तो भाई साहब आपको ये इमेजिन करना है कि यार वो जो आदमी है, आदमी की बहन, उनका बेटा, आदमी के बहन का बेटा, उसकी जो नानी है वो आदमी के बहन की क्या लगती है, बताओ भाई। Very good, the answer is mother, the answer is option one, mother. एकदम सही बोला आप लोगों ने, एकदम सही, बहुत बढ़िया, मदर। जिसको समझ में आ गया बहुत अच्छी बात है, जिसको समझ में आ गया बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। जिसको नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, देखो मैं आपको बताता हूँ क्या बोला है। इसने बोला है कि सर एक आदमी जो है, है ना, उसका एक नेफ्यू, उसका नेफ्यू है ना, वो एक आदमी जो है वो एक फोटो को पॉइंट कर रहा है, मैटरनल ग्रैंड मदर है उसके नेफ्यू की। और फिर बाद में सवाल में ये बोला कि भाई ये आदमी की जो सिस्टर है, आदमी की जो सिस्टर है उसकी मम्मी है ना, उसकी मम्मी है ये। आपको ये समझ में आ रहा है क्या बोला है भाई? How is the lady in the photograph related to man sister who has no other sister. अब भाई इसके कोई और बहन नहीं है, मतलब इसका नेफ्यू कौन हो गया, इसकी सिस्टर का बेटा हो गया, है ना। और ये मैटरनल ग्रैंड मतलब इसकी मम्मी हो गई, इसके दो बच्चे। ये समझ में आया क्या? ये समझ में आया? सिंपल, क्लियर है? चलो अब ये देखो, ये सीधा सीधा नहीं बोल सकते, सीधा सीधा बात ही नहीं करना इन लोगों को। क्या बोलते हैं? A woman introduces a man as the son. एक लेडी, अब हम कौन है? हम लेडी, है ना। इमेजिन करो, लड़के लोग सिर्फ सवाल के लिए समझना है कि हम वो लेडी है जो कि एक मैन को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। क्या बोलकर? He is the son of the brother of our mother. मतलब क्या है? हम बोलते हैं कि ये मेरे मम्मी के भाई का बेटा है, मेरे मम्मी के भाई का बेटा, मेरे मम्मी के भाई का बेटा, मतलब मेरे मम्मी का भाई मतलब मामा, मामा का बेटा मतलब मेरा कौन हुआ? कजन हुआ। मेरा कौन हुआ? कजन। ऑप्शन डी। समझ में आया? देखो क्या बोल रहा है, वुमन एक आदमी को इंट्रोड्यूस कर रही है, एक मैन को। क्या बोलती है कि ये मेरे मॉम के ब्रदर का बेटा है, मदर्स ब्रदर सन। ये समझ में आया? क्या रहेगा अभी ऑप्शन? कजन। ऑप्शन क्या रहेगा बेटा? कजन रहेगा। समझ में आया कि भाई? ठीक है मेरे बच्चे, मेरे मम्मी के, अच्छा थिंकिंग प्रोसेस समझ में आपको सोचना कैसे? मेरे जिस जो आदमी बोल रहा है ना, हम वो है, जो आदमी या औरत बोल रही है हम वो है, मेरे मम्मी के भाई का बेटा हम वो है। समझ में आ गया? ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है बेटा? Prasanna said this girl is the wife of the grandson of my mother. अब हम कौन है पहले ये बताओ, हम कौन है? हम प्रसन्ना। हम कौन हो गए बेटा? हम प्रसन्ना है। प्रसन्ना क्या बोलता है, ये जो लड़की है ये कौन है? ये मेरे मम्मी के, मेरे मम्मी के ग्रैंडसन की वाइफ है। मेरे मम्मी का ग्रैंडसन मतलब मेरा कौन हुआ? मेरा बेटा, मेरे बेटे की वाइफ। तो मेरी क्या हुई? मेरी बहू हुई। मैं क्या हुआ उसका? ससुर, ससरा, फादर इन लॉ। समझ में आया? प्रसन्ना ने क्या बोला, ये जो लड़की है ये कौन है? मेरे मम्मी के ग्रैंडसन की, मम्मी का ग्रैंडसन मतलब मेरा बेटा, मेरे बेटे की वाइफ है, मतलब हम कौन हुए उसके? फादर इन लॉ हुए। समझ में आया क्या? Option C.
ऑप्शन सी, है ना। चलो एक बार देखो क्या बोला है। प्रसन्ना बोलता है, प्रसन्ना बोलता है कि ये जो लड़की है ये कौन है, प्रसन्ना के, प्रसन्ना के मॉम के ग्रैंडसन का, इसका ग्रैंडसन मतलब कौन है, प्रसन्ना का बेटा। इसका ग्रैंडसन मतलब कौन हुआ, प्रसन्ना का बेटा। अब प्रसन्ना के बेटे की वाइफ, प्रसन्ना की क्या लगे, प्रसन्ना क्या लगेगा इसका, फादर इन लॉ। ये समझ में आया, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अरुण सेज, अरुण बोलता है कि विमल्स मदर, विमल की जो मम्मी है, is the only daughter of my mother. अब ये सेंटेंस थोड़ा सा घुमाने वाला है, इसको मैं थोड़ा समझा देता हूँ। इमेजिन करो कि भाई अगर एक लेडी है, इमेजिन करो कि अगर एक लेडी है, हम पहले लेडी को ला लेते हैं। इमेजिन करो ये लेडी है, ठीक है। अब ये लेडी के दो बच्चे, ये लेडी के दो बच्चे हैं, एक है ये, ठीक है, और दूसरा है ये। ये लेडी के दो बच्चे, ये लेडी के दो बच्चे हैं बेटा, ये लेडी है, ये लेडी के दो बच्चे, एक ये है और एक ये है। क्या मैं ये बोल सकता हूं कि यार ये जो है, अब इनको नाम दे देंगे, इसका नाम है बंटी, इसका नाम है बंटी और इसका नाम है पिंकी। इसका नाम क्या है, पिंकी है। मुझे एक बात बताओ, क्या मैं ये बोल सकता हूं कि भाई साहब ये जो लेडी है ना, लेडी का इकलौता बेटा बंटी है, इकलौता बेटा। अगर मैंने यस या नो बताना चैट में, अगर मैंने ये बोला इकलौता बच्चा नहीं बोला मैंने, मैंने कहा इकलौता बेटा, इकलौता बेटा, ये कौन है भाई, ये इकलौता बेटा, ये कौन है, बंटी। क्या ये समझ में आया, क्या ये समझ में आया, यस या नो? बंटी कौन है, इकलौता बेटा, हाँ या नहीं ये बताओ। हमने अगर ये कहा कि बंटी जो है वो इकलौता बेटा है इसका, यस, क्या ये चीज क्लियर है? ठीक है। अब एक चीज समझो दूसरा, अब अगर मैंने ये कहा कि भाई पिंकी जो है वो इकलौती बेटी है, इकलौती बेटी, तो कुछ गलत है क्या? नहीं, कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी गलत नहीं है। अब यहां पे एक चीज देखिए बेटा, हम लोग क्या कह रहे हैं, इकलौती बेटी, इकलौता बेटा।
तो हम बंटी अगर ये कहता है कि भाई ये इकलौती बेटी है मेरे मम्मी की, तो कुछ गलत थोड़ी कह रहा है, बिल्कुल कह सकता है। अगर बंटी ये कहता है कि ये मेरे मम्मी की इकलौती बेटी है तो कुछ भी गलत नहीं कह रहा है बंटी उसमें, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ये समझ में आया? ठीक है, चलो ठीक है, अगर ये समझ में आया तो अब ये सवाल पे आओ। अगर समझ में आया है तो अब ये सवाल पे आओ। अरुण क्या बोलता है, विमल्स मदर, विमल की जो मम्मी है वो मेरे मम्मी की इकलौती बेटी है, वो मेरे मम्मी की इकलौती बेटी है। How is Arun related to Vimal? Arun क्या लगता है विमल का, बताओ अरुण क्या लगेगा विमल का? अरुण क्या लगेगा विमल का, बताओ। वैसे सही आंसर तो मेटरनल अंकल है, बट इसके हिसाब से क्या आएगा, नन ऑफ दीज, एकदम सही बोला ना। चलो देखो अरुण ने क्या बोला, अरुण, हम कौन है, हम अरुण है। अरुण बोलता है कि ये विमल कौन है पता, विमल की जो मम्मी है ना वो मेरे मम्मी की इकलौती बेटी है, मतलब ये हो गया विमल, ये विमल्स मॉम। विमल्स मॉम कौन है, अरुण के मम्मी की, अरुण के मम्मी की इकलौती बेटी, मतलब अरुण के मम्मी के दो बच्चे, अरुण के मम्मी के दो बच्चे हैं, है ना, एक अरुण और एक विमल की मम्मी। अब विमल अरुण की मम्मी का, सॉरी विमल की मम्मी, उसका बेटा है विमल। अब अरुण क्या लगता है इसका, ये लगेगा मामा। मामा समझ में आया, मामा क्या लगेगा, मामा, मतलब maternal uncle. Maternal uncle option में है क्या, नहीं, इसलिए क्या आएगा नन ऑफ दीज, इसलिए क्या आएगा नन ऑफ दीज। सवाल समझो बेटा, सवाल समझो, क्या बोला है अरुण सेज कि विमल की जो मम्मी है वो अरुण के मम्मी की इकलौती बेटी है, अरुण के मम्मी की इकलौती बेटी है, बराबर। तो बोलता है कि हाउ इज अरुण, अरुण क्या लगता है विमल का, बेटा अरुण विमल का क्या लगता है पूछा है, मतलब मामा लगता है, विमल के मम्मी का नहीं पूछा है, अरुण विमल का क्या लगता है पूछा है। अब समझ में आया क्या? अरे जो लोग मामा को भाई बना रहे, अब समझ में आया क्या भाई?
ठीक है, कैसे, वापस एक बार समझ लो। सर विमल्स मदर, विमल, अरुण क्या बोलता है कि विमल की जो मम्मी है ना, ये रही विमल की मम्मी, वो कौन है? वो अरुण के मम्मी की इकलौती बेटी है। मेरे मम्मी की इकलौती बेटी कौन हुई? आपकी कौन हुई? आपकी बहन, आपकी बहन का बच्चा, आपका कौन हुआ? भांजा। आप कौन हुए उसके? मामा। अब समझ में आया? अरे समझ में आ गया भाई, ठीक है। भतीजे को बोलते हैं नेफ्यू, भतीजी को बोलते हैं नीस, ठीक है। चलो लेट्स मूव ऑन। क्या बोलता है बेटा नेक्स्ट वाला सवाल? अब pointing to a man's, pointing to a man in a photograph, एक आदमी को पॉइंट आउट करते हुए आशा बोलती है। अब हम कौन हो गए इसमें? आशा। जो बोल रहा है वो हम है। आशा बोलती है, है ना, आशा बोलती है हिज मदर्स ओनली डॉटर। एक आदमी को पॉइंट आउट करते हुए आशा क्या बोलती है? इसके मम्मी की जो इकलौती बेटी है वो मेरी मम्मी है। अब एक आदमी की फोटोग्राफ को पॉइंट आउट करते हुए अगर आशा बोल रही कि इसके मम्मी की इकलौती बेटी मेरी मम्मी, मतलब वो आदमी क्या हुआ? आशा का मामा हुआ। तो how is Asha related to the man? क्या रहेगा? नीस रहेगा। जिसको समझ में आ गया बहुत बढ़िया बात है, जिसको नहीं समझ में आया डायग्राम से समझो। आशा ने क्या बोला? आशा, आशा एक आदमी की फोटोग्राफ को पॉइंट करते हुए, है ना, आशा आशा आशा, दिल है छोटा सा, छोटी सी आशा, है ना। आशा बोलती है एक मैन के फोटोग्राफ को पॉइंट करते हुए कि यार इसकी जो मॉम है, इनकी इकलौती बेटी वो मेरी मॉम है, आशाज मॉम। ठीक है, तो अब सवाल ये पूछा है कि भाई आशा क्या लगती है, आशा क्या लगती है ये आदमी की? तो आंसर इज नीस, भांजी लगती है, भांजी। समझ में आया क्या? ठीक है, चलो राइट। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स अपन सबसे लास्ट में करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स सबसे लास्ट में, एकदम वाहियात सा सवाल है वो, कभी पूछेगा भी नहीं वो आपको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है बेटा? ये बोलता है a man said to a lady.
Man said to a lady. अब हम कौन है? हम वो मैन है, लेडी को हम कुछ कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि सर योर, सॉरी लेडी, सुनो lady, your mother's husband sister is my aunt. तुम्हारे मम्मी के पति की जो बहन है वो मेरी बुआ है, आंट है। तो वो लेडी क्या लगेगी मैन की, बताओ। आप सोच के देखो ना यार, आप एक लड़की को बोल रहे हो, अरे दीदी, ए बहन सुन, ओए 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 सफेद फ्रॉक सुन, इधर आ भाई तार सुन, तेरे मम्मी के, आपके मम्मी के जो हस्बैंड है उनकी जो बहन है वो मेरी बुआ लगती। तो वो लड़की बोलेगी अच्छा मेरे मम्मी के हस्बैंड मतलब मेरे पापा, उनकी बहन मतलब मेरी बुआ, अरे भैया हाय भाई। वो लेडी क्या लगेगी मैन की? सिस्टर। क्या लगेगी? सिस्टर। समझ में आया भाई? देखो क्या बोला है, एक लेडी जो है वो एक मैन को कहती है, वो क्या बोलती है? मैन। इसको बोलती है भाई तेरे मम्मी उनके जो हस्बैंड है उनकी जो सिस्टर है वो मेरी कौन है? वो मेरी आंट है। तो ये बोलेगा अरे दीदी, सॉरी एक मैन आंटी को कहता है ना, सॉरी सॉरी मैन आंटी को कह रहा है, man, man said to lady. तो ये लोग क्या हो गए? भाई बहन हो गए। समझ में आया? चलो नेक्स्ट, एक्स कौन है? X is the brother. अब ये बहुत सवाल इतना सा, जनरेशन इतनी सारी दी है इसमें। सवाल देखो क्या बोला है, एक्स क्या है? भाई है, यहां तक ये एक एक्स तो भाई भाई है, किसका भाई है? सन ऑफ वाई इज सन। तीन चार शब्दों में तीन जनरेशन है। देखो सन है, है ना, सन किसका भाई है? बेटे का भाई। किसका बेटा? वाई के बेटे का आ, बेटा। वाई इज सन का son. X is the brother of son of the Y's son. Y के बेटे के बेटे का भाई है एक्स। तो how is X related to Y? क्या रहेगा, क्या रहेगा भाई? अगर समझ में आ गया, प्यार से अगर चल रहे हो साथ साथ में तो बड़ी मजा आएगी। बट अगर आप लोग आगे पीछे जा रहे हो और अगर समझने की कोशिश नहीं कर रहे हो तो दिमाग के फ्यूज जला देगा ये सवाल। समझने की कोशिश करो, बस कोशिश करो और कुछ नहीं करना है, सिर्फ समझने की कोशिश भर कर लिया ना, ये समझ जाएगा, कुछ नहीं है इसमें, कुछ भी नहीं है। वापस बताता हूं आप लोगों को। सर इफ एक्स, एक्स कौन है? भाई है। किसका भाई है सर? एक्स जो है ना वो तो भाई है सर, एक्स जो है वो तो भाई है। किसका भाई है? वाई इज सन, वाई का सन, इसका भी सन, उसका भाई है एक्स। तो ये बोला है sir how is X related to Y, X क्या लगता है वाई का? तो भाई पोता, ग्रैंड सन लगेगा। क्या लगेगा? ग्रैंड सन। जिसको ओरली जम गया था बहुत बढ़िया बात है, जिसको नहीं समझा ये डायग्राम देख लो।
ठीक है, दुनिया में आए हो तो वीडियो को लाइक कर लो, वीडियो को लाइक कर लो भाई अगर समझ में आ रहा है, ठीक है। चलो सर नेक्स्ट, एज सन। अब आप लोग को ना एक कठिन लग रहा होगा, मैं आपको बता रहा हूँ आप लोग को एक कठिन लग रहा होगा, बट ये दोबारा जब मैं आपको करवाऊंगा ना, अभी अभी करवाऊंगा, तो आप बोलोगे अरे सर ये तो बहुत आसान है, समझ में आ जाएगा। चलो, एज सन बी, ए का जो बेटा है बी, उसकी शादी हुई है सी के साथ में। ए का बेटा है बी जिसकी शादी हुई है सी के साथ में। अब सी की एक बहन है डी जिसकी शादी हुई है ई के साथ में। अच्छा इमेजिन करो, ए का बेटा है बी, बी की शादी हुई है सी के साथ में, सी की एक बहन है डी, उसकी शादी हुई है ई के। अब ई कौन है? ई जो है वो बी का भाई। ओ हो हो, वेट अ मिनट, बी तो ए का बेटा है। क्या मैं ये बोल सकता हूं कि ए के दो बेटे बी और ई? हम ये बोल सकते हैं ए के दो बेटे हैं बी और ई, बराबर। तो भाई साहब how is D related to A? अब जो ई की वाइफ है, मतलब आपके बेटे की वाइफ आपकी क्या लगती है? डॉटर इन लॉ। क्या लगेगी? Daughter in law. देखो ए का बेटा है बी, बी की वाइफ कौन है? सी, है ना। सी की एक बहन है, सी की एक बहन है कौन? सी की बहन है डी, और डी का वह हस्बैंड है ई, बट ई कौन है? ई बी का भाई है, तो मतलब ए के दो बच्चे हुए। अब इसकी जो वाइफ है वो कौन लगेगी? ए की, वो लगेगी भाई डॉटर इन लॉ। समझ में आया क्या? अगर आप लोग को ये समझ में आया तो चलो एक, एक बार एक जादू देखते हैं अपन। अब देखो आपका कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ेगा। चलो एक बार तुरंत वापस से आंसर, हाँ जस्ट बिकॉज रट लिया इसलिए आंसर दे तो मजा नहीं आएगा। एक बार वापस से समझ के पढ़ के देखते हैं, देखो कैसे समझ में आएगा। चलो देखो क्या बोला है बेटा, ये बोलता है sir man pointing to a photograph, ये बोलता है the lady in the photograph is my nephew's maternal grandmother. Lady जो है फोटोग्राफ में वो कौन है? मेरे नेफ्यू की मेटरनल ग्रैंडमदर है। How is the lady in the photograph related to man sister, जिसकी कोई और बहन नहीं है। नेफ्यू बोल रहा है, नेफ्यू मतलब भाई या बहन का बच्चा होता है, बराबर। अब नेफ्यू का, नेफ्यू के बारे में बात कर रहा है, मतलब बहन का बेटा हुआ, बिकॉज इसकी कोई और भाई बहन नहीं है, ठीक है। तो भाई साहब मुझे एक बात बताओ, बहन का बेटा, तो मेरी मम्मी मेरी बहन की क्या लगेगी? मम्मी लगेगी, मदर। समझ में आया क्या? राइट। बाकी आप चार्ट्स नहीं बना सकते हो, चार्ट्स अभी प्रैक्टिस में बनाना है। अब आप देखो धीरे धीरे चार्ट्स की आदत छूट जाएगी आप लोगों की, चार्ट्स की आदत छूट जाएगी। ये समझ में आया? चलो आगे बढ़ते। सर क्या बोला है? A woman introduced a man. अब देखो वापस से वुमन इंट्रोड्यूस्ड अ मैन, क्या बोल रहा है भाई? ये बोलती है कि he is the son of the brother of her mother, मेरे मम्मी के भाई का बेटा है, मतलब मेरा कौन हुआ? कजन हुआ। मेरा, मेरे मम्मी के भाई का बेटा मतलब मेरा कौन हुआ? मेरे मम्मी के भाई का बेटा मतलब मेरा कौन हुआ? कजन हुआ। क्लियर है?
ठीक है, नेक्स्ट सर प्रसन्ना बोलता है, प्रसन्ना बोलता है सर, प्रसन्ना बोलता है दिस गर्ल, ये लड़की कौन है? ये लड़की मेरे मम्मी के ग्रैंडसन की वाइफ है ना। This girl is the wife of the grandson of my mother, मेरे मम्मी के ग्रैंडसन की वाइफ मतलब मेरे बेटे की वाइफ। तो मैं कौन लगूंगा उसका? ससरा लगूंगा, फादर इन लॉ। समझ में आया? ठीक है, मुस्तफ़ा ने उन्नीस रुपए दो, thank you Mustafa, God bless you. समझ में आया क्या? समझ में आया क्या गाइस? ठीक है, नेक्स्ट सर अरुण बोलता है, अरुण बोलता है, ध्यान से सुनो, अरुण बोलता है, क्या बोलता है अरुण? कि भाई विमल की जो मम्मी है वो मेरे मम्मी की इकलौती बेटी है। सुनो, अब मेरे मम्मी की इकलौती बेटी मतलब मेरे मम्मी की इकलौती बेटी मतलब मेरी बहन, मेरी बहन का बच्चा मेरा क्या लगेगा? मेरा भांजा लगेगा। मैं क्या लगूंगा उसका? मामा लगूंगा। मामा मेटरनल अंकल ऑप्शन में दिया है क्या? नहीं दिया है। ऑप्शन क्या है? नन ऑफ these. समझ में आया? ठीक है, next sir pointing to a photograph, एक आदमी की फोटोग्राफ को पॉइंट करते हुए आशा क्या बोलती है? हिज मदर्स ओनली डॉटर, इसके मम्मी की जो इकलौती बेटी है वो मेरी मम्मी है। अब देखो इमेजिन करो आप अपने मामा जी की फोटो को पॉइंट करते हुए बोल रहे हो इनके मम्मी की जो इकलौती बेटी है वो मेरी मम्मी है, मतलब अब एकदम क्लियर हो गई पिक्चर। कैसे क्लियर हुई? आपने सोचा इसलिए। अब आपको सिर्फ सोचना पड़ेगा ना बेटा, सोचना तो पड़ेगा। क्या बोल रहा है? Asha said his mother's only daughter is my mother, मतलब आशा की मम्मी और वो अंकल भाई बहन हुए, बराबर। और आशा क्या लगेगी? उसकी भांजी लगेगी, मतलब नीस लगेगी। ये समझ में आया? अब मुझे एक बार चैट में बताओ, अब एक बार चैट में बताओ, दोबारा जब हमने किया तो जल्दी हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बताओ, दोबारा जब हमने किया तो जल्दी हो रहा है कि नहीं हो रहा है? चैट में बताएंगे भाई फटाफट, ठीक है, ठीक है, राइट। सर आप तो हमारे डोरेमोन हो, ट्रिक्स वाले गैजेट देते हो, उससे एलआर आसान हो जाता है। क्या बात है, थैंक यू सो मच. ठीक है, चलो।
पूजा प्रैक्टिस से हो जाएगा, भाविक प्रैक्टिस करेगा हो जाएगा, है ना। सेकेंड टाइम यार क्लास में ही आपका कॉन्फिडेंस बढ़ गया, अब सोचो दूसरी बार खुद से करोगे तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बिल्कुल बढ़ेगा। अब एक निहायती बकवास सवाल देखते हैं, दो दो नि, दो निहायती बकवास सवाल देखना पड़ेगा अपने को, ठीक है। चलो सर क्या सवाल है? सबसे पहला ये क्या बोल रहे हैं सर? क्वेश्चन दिया है आपको, पहले पहले आपको ये इंस्ट्रक्शंस पढ़ने और उसके बाद में ये इक्वेशन जो बोला उसका जवाब देना है। इंस्ट्रक्शंस क्या बोल रहा है? ए प्लस बी अगर बोला तो इसका मतलब है A is the father of B. A plus B बोला मतलब क्या है? A is the father of B, ठीक है। ए इंटू बी बोला मतलब A is the sister of B. अगर भाई प्लस बोला इसका मतलब क्या है? फादर है। अगर इंटू बोला मतलब क्या है? सिस्टर है। समझ में आया? समझ में आया? अगर प्लस बोला मतलब क्या है? A is the father of B. अगर इंटू बोला मतलब क्या है? A is the sister of B. अगर अगर एंड बोला A is the brother of B, and A and B बोला मतलब A is the brother of B, code किया बस, है ना। ये अगर परसेंटेज बोला मतलब A is the mother of B. ये आपको दिया है, ये आपको दिया हुआ है बेटा, एक तरीके से समझ लो कोड कर दिया, जो रिलेशन है उसको कोड दे दिया एक। अब आपको ये कोड को डिकोड करना है, ये कोड को डिकोड करना है। देखो इंटू बोला मतलब क्या है? इंटू बोला मतलब क्या है? सिस्टर। एफ जो है वो बी की सिस्टर है, एफ जो है वो कौन है? बी की सिस्टर, बराबर। बी कौन है? वो सी के पापा है, प्लस बोला मतलब फादर, है ना। बी कौन है? वो सी के पापा। अब देखो इमेजिन कर लो, इतना ही रिलेशन इमेजिन कर लो। अपन कौन है? अपन सी है, हमारे पापा बी है और हमारी बुआ जो है वो एफ है। क्यों? पापा की बहन एफ, पापा की, पापा कौन है? बी, हम सी है, सी सी उसके पापा है बी और उनकी बहन है कौन? एफ। एफ हमारी कौन हुई? बुआ हुई। And D percentage C, percentage बोला मतलब मदर। हमारी मम्मी कौन है? सी, अब सॉरी डी, डी हमारी मम्मी कौन है? डी। अब देखो हमारी मम्मी डी है, पापा बी है, तो ये दोनों आपस में कौन हो गए? हस्बैंड वाइफ। और पापा की बहन है, पापा की एक बहन है। रिलेशन समझ में आया? एक बार देखो क्या बोला है बेटा, इसने बोला है एफ इंटू बी बोला मतलब क्या है? एफ जो है वो बी की बहन है, बी जो है वो सी के पापा है, और डी जो है वो कौन है? डी सी की मम्मी है। इसका मतलब क्या हुआ? इससे हमें को ये समझ में आता है, इससे हमें ये समझ में आता है कि सी जो है, सी बी और डी का बेटा है। सी कौन है? बी और डी का बेटा है। क्या चीज क्लियर है?
ठीक है, बेटा बेटी एज द केस में भी। अब सवाल क्या बोला है, F is the sister in law of D. भाई एफ जो है वो डी की सिस्टर इन लॉ है, यस ये सही बोल रहा है भाई, एफ जो है वो डी की सिस्टर इन लॉ है, एकदम क्लियर, ठीक है। Sir F is the sister, नहीं वो तो बी की सिस्टर है, डी की सिस्टर नहीं है। B is the wife of D, नहीं बी जो है वो हस्बैंड है डी का, तो ये भी गलत हो गया। बी इज द फादर, नहीं वो हस्बैंड है, तो ये भी गलत हो गया। समझ में आया ये सवाल? ये सवाल समझ में आया क्या? समझ में आया क्या गाइस? क्या ये चीज क्लियर है? क्रेजी बॉय 15, बहुत बहुत प्यार आपको भी, लव यू टू बेटा। समझ में आया क्या गाइस? ये चीज क्लियर है क्या, बताएंगे? ठीक है। और ये जो सवाल है ना जो अभी अपन लोग करने वाले हैं वो निहायती बकवास सवाल है, एग्जाम में कभी आने नहीं वाला, बट फिर भी करना पड़ेगा। एग्जाम में आएगा ही नहीं, पूछेगा ही नहीं, फिर भी करना पड़ेगा। <laughs> क्या बोला है, क्या बोल रहा है बेटा ये? ये बोलता है कि sir woman going, a woman going with a boy is asked by another woman. अच्छा खासा एक औरत जा रही थी, दूसरी औरत ने उसको पूछ, अगर वो पूछती नहीं तो ये सवाल ही नहीं बनता। <laughs> अच्छा खासा एक औरत जा रही थी बच्चे को लेकर, पर नहीं दूसरी औरत, अरे भाभी कैसे हो, ये कौन है बच्चा, ये बच्चा कौन है भाभी, कौन है? A woman is going with a boy, अच्छा खासा जा रही थी, उसको पूछ लिया दूसरी औरत ने अबाउट द रिलेशन, क्या लगता है तुम्हारा ये, क्या लगता है ना? द वुमन रिप्लाइड, अब वो भी कम नहीं थी, वो भी कम नहीं थी, जो जा रही थी वो भी कम नहीं थी। उसने बोला अच्छा पूछी ना मेरे को, बताती हूँ तेरे को मैं। वो बोलती मेरे मामा, मेरे मामा और the uncle of his maternal uncle, इसके मामा के चाचा, मेरे मामा जो है वो इसके मामा के चाचा लगते हैं, मेरे मामा इसके मामा के चाचा लगते हैं, मतलब वो आंटी जो बच्चे को लेकर जा रही है और इसके पापा कजन्स हो गए, कजन्स हो गए। अब भाई वो कजन की बेटी क्या हुई भाई, रिलेशन क्या हो गया दोनों में, आंट और नेफ्यू का रिलेशन हो गया। इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा नहीं, बट फिर भी कर लिया, ठीक है। क्या ये चीज क्लियर है भाई साहब? ये है आपका ब्लड रिलेशन, ये है आपका ब्लड रिलेशन, ठीक है। समझ में आया क्या, ये बता दो, समझ में आया? बताएंगे भाई, समझ में आया क्या, मगज में आया क्या?
ठीक है, समझ में आया? चलो टाइम लगेगा, एक बार टाइम लगेगा बट हो जाएगा। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन जो है अगर आपको जमता है बहुत अच्छी बात है, नहीं जमता है इतना समझो भाई उसने क्या बोला है, ये क्या बोलती है भाई, मेरे इसके जो चाचा के मामा है, इसके चाचा सॉरी इसके मामा के जो चाचा है, मामा के चाचा वो मेरे मामा लगते, मतलब इसके चाचा और अपन क्या हो गए, कजन्स हो गए। इसके पापा मेरा भाई, इसके पापा कौन हो गए, मेरा भाई, भाई भाई का बेटा नेफ्यू, समझ में आया? ठीक है चलो अब भाई इसके साथ में ना एक इजी वाला, इजी वाला टॉपिक आज खत्म करेंगे, ये वाला कंप्लीट द इनकम्प्लीट पैटर्न। एक छोटा सा दस मिनट से ज्यादा नहीं लूंगा आप लोगों का, सिर्फ टेन मिनट्स, दस मिनट से ज्यादा नहीं लूंगा, दस minute. Sir complete the incomplete pattern, मुझे एक बात बताओ, यहां पे क्या आना चाहिए था, यहां पे क्या आना चाहिए, ये इसके जैसे जीब्रा के पैटर्न आना चाहिए, यहाँ पे, यहाँ पे भी ऐसा पैटर्न आना चाहिए, ऐसे ब्लैक कलर के जीब्रा के। कंप्लीट द इनकम्प्लीट पैटर्न, बस खत्म, कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये पैटर्न दिया है आपको, यहाँ पे क्या आएगा बताओ, यहाँ पे कैसा बनेगा सर, यहाँ पे कैसा बनेगा, ये चारों में से कौन सा सही बैठेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे कैसा आएगा भाई, एक ऐसा बैठेगा। बताओ कौन सा ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन आएगा सर, कौन सा ऑप्शन आएगा इसमें? ऑप्शन ए नहीं आएगा भाई, ऑप्शन ए आएगा क्या? नहीं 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 नहीं, वेरी गुड। कौन सा ऑप्शन आएगा? ऑप्शन बी आएगा सर इसमें। कौन सा ऑप्शन आएगा? ऑप्शन बी आएगा, है ना, ऑप्शन बी। सर सी क्यों नहीं आएगा? बिकॉज ये कॉर्नर से निकल रही है, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, बराबर। चलो नेक्स्ट अगर आप देखो, नेक्स्ट अगर आप देखोगे यहाँ पे कौन सा ऑप्शन बैठेगा सही? अगर आप देखो तो यहाँ पे एक ऐसी स्ट्रेट लाइन, यहाँ पे भी स्ट्रेट लाइन, ये ऐसा, ये ऐसा, और यहाँ पे ऐसा, ये एक लाइन और ये एक लाइन, ये ऐसा फिगर बनेगा यहाँ पे।
ऐसा फिगर बनेगा। बताओ भाई कौन सा सही बन रहा है? ये है क्या? ए क्यों नहीं है? बिकॉज यहाँ की एक लाइन मिसिंग है इसलिए ए नहीं है। यहाँ पे ऐसा ये नहीं है इसलिए ये भी नहीं है। ऑप्शन सी सही है, ऑप्शन सी सही है। यहाँ पे तो ऐसा गोला बना दिया, ये भी नहीं है। ये समझ में आया? ठीक है, चलो अब अगर आप यहां पर देखो, यहां पर क्या बनेगा? अगर आप गौर से देखोगे तो यहाँ पे एक ऐसा सर्कल आएगा पूरा, है ना, फिर एक ऐसी लाइन बनेगी, फिर ऐसा और ऐसा बनेगा, फिर ऐसा फिगर बनेगा भाई। ऐसा फिगर कहाँ बन रहा है? ऐसा फिगर ए में बन रहा है। ऐसा फिगर कहाँ बन रहा है? ए में बन रहा है। सर बी क्यों नहीं है? बिकॉज बी में, बी में ये जो ऐसा कर्व दिया ना, ये जो ऐसा कर्व दिया है, ये ऐसा एंगल आ गया, इसलिए बी नहीं है, सी भी नहीं, डी भी नहीं है, बी और सी भी नहीं है, राइट। चलो ये बताओ यहाँ पे कैसा डिजाइन बनेगा बेटा? यहाँ पे देखकर ही समझ में आ रहा है ना, यहाँ पर भी एक ऐसा डिजाइन बनेगा, एक ऐसा बॉक्स के अंदर डिजाइन बनेगा ना। देखो भाई कौन सा ऑप्शन आएगा यहाँ पे, ये आएगा क्या? नहीं, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, ऑप्शन डी आएगा, ऑप्शन डी आएगा। क्या ये चीज क्लियर है? ऑप्शन डी आएगा भाई आंसर, समझ में आया? राइट। चलो सर अभी क्वेश्चन नंबर 5 ये आपका होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 6 आपका होमवर्क है और क्वेश्चन नंबर 7 आपका होमवर्क है। ये तीन सवाल जो है ये आपके होमवर्क है, क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7 जो है वो आपका होमवर्क है, आप लोग होमवर्क करेंगे। क्या चीज क्लियर है भाई? समझ में आया? समझ में आया क्या? ठीक है। टॉपिक कौन सा देखा हम लोगों ने आज? हम लोगों ने आज दो टॉपिक पढ़े हैं। सबसे पहला ब्लड रिलेशन पूरा पढ़ा है और फिर उसके बाद में हम लोगों ने देखा कंप्लीट द इनकम्प्लीट पैटर्न। समझ में आया बेटे? ठीक है, ठीक छे, ठीक छे, ठीक छे, राइट। तो चलो हम लोग रुकते हैं आज यहाँ पे, वी विल वेट हियर, है ना। आज हम लोग यहाँ पे रुकते हैं और कल हम लोग मिलते हैं सेम टाइम सेम प्लेस। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा क्लास कैसा लगा। कल मिलेंगे और टॉपिक्स के साथ में। Till then take care of yourself and just remember to be kind and spread love in this world and love your parents. Take care, bye bye.